नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है, बहुत खूबसूरत हथेली है और आकार की दृष्टि से देखें तो चौकोर किस्म का यहाँ पे आकार दिखाई दे रहा है। बहुत ज़्यादा मेहनती भी है, कर्मशील व्यक्ति हैं, कर्म में विश्वास रखते हैं और योद्धा किस्म का व्यक्तित्व आपका दिखाई दे रहा है। हार न मानने वाला व्यक्तित्व। कितनी भी परेशानी आए, समस्याएँ आ जाए जीवन में, लेकिन अपने आप को हार नहीं मानेंगे, लगातार लगे रहेंगे, जूझते रहेंगे और विजयी होके अपने जीवन में यश की प्राप्ति करेंगे। इस प्रकार की आपकी हथेली का आकार दिखाई दे रहा है और उसमें भी चार चाँद लगा रहे हैं जो आपका अंगूठा है और उसका जो पहला पोरवा है। इसमें ध्यान से देखिएगा, आपके पहले पोरवे में दो आड़ी रेखाएँ विशेष रूप से उभरी हुई हैं। ये बता रही हैं कि देखिएगा, ये व्यक्ति कार्यकुशल है और साहसी भी है। और जब व्यक्ति के अंदर कार्यकुशलता हो और उसको करने का साहस हो तो चीज़ें बहुत बेहतरीन होती हैं। आने वाले समय में कहीं ना कहीं इसका ज़बरदस्त फायदा आपको होगा। उसके अतिरिक्त अगर आप देखते हैं तो पहला पोरवा लंबा है, नुकीला है। इसका मतलब है इच्छा शक्तियाँ भी बहुत ज़्यादा हैं। और जब किसी व्यक्ति की है मन में इच्छा शक्ति हो, जीवन में इच्छा शक्ति हो, तो व्यक्ति को जो है सकारात्मक सोच देती है और व्यक्ति का मनोबल बढ़ता है और उस इच्छा की पूर्ति के लिए व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा मेहनत करता है और एक सर्वश्रेष्ठ स्तर तक पहुंचता है। और ये नुकीलापन बता रहा है कि अपने कार्य के प्रति जुझारूपन, जिद्द है, मानी जिस काम की ठान ली उसकी जिद्द है कि करना ही करना है। तो यही जिद्द आपको बहुत आगे लेके जाएगी, ये चीज यहाँ पे कह रहा है। दूसरी बात, दूसरा पोरवा अच्छा खासा लंबा है। ये क्या बता रहा है, देखिएगा कहीं ना कहीं जो है अपनी बात को लॉजिकल तरीके से रखने में भी माहिरता हासिल है। एक कम्युनिकेशन स्किल्स जो है कहीं ना कहीं अच्छी स्थिति में डेवलप हो रहे हैं और आने वाले समय में इसका ज़बरदस्त फायदा आपको होगा।
हाँ, कहीं ना कहीं संघर्ष ने भी जीवन काल के बयालीसवें वर्ष तक साथ नहीं छोड़ा है, लगातार रहा है, लेकिन अब संघर्ष कहीं ना कहीं अपनी अंतिम चरण में है। और जिस प्रकार से हथेली का पूरे ग्रह नक्षत्र दिखाई दे रहे हैं, पर्वत दिखाई दे रहे हैं, हथेली की रेखाएँ दिखाई दे रही हैं, हथेली के चिन्ह दिखाई दे रही हैं, ये बता रही है कि लगभग लगभग अगर आपने दिए हुए उपाय अगर विशेष विधिवत तरीके से करिएगा तो इस छः महीने के अंदर अंदर जिस काम का आप बहुत लंबे समय से प्रयास कर रहे थे, जो प्रयास कहीं ना कहीं असफलता की सीढ़ी चढ़ रहा था, वो प्रयास एकाएक सफल हो जाएगा और आपको एक सुंदर, भव्य और सुखद यात्रा का मौका मिलेगा। और कहीं ना कहीं इसका फायदा जबरदस्त रूप में आपकी जीवन में होगा। शुरुआती क्षण हल्का सा जो है चीजों को संभालने में लगेगा, लेकिन उसके बाद जो निखार आएगा, जो अस्थायित्व की ओर आप बढ़ेंगे, उसका सुख का अनुभव बहुत अच्छा है। इसका मतलब है कि आपका जो लंबे समय से अटका हुआ काम है, ये इस छह महीने के अंदर अंदर पूर्ण होने वाला है। और चाहे आर्थिक रूप से हो, चाहे आप करियर का मामला हो, अस्थायित्व की ओर जाने वाले हैं, ये यहाँ पे स्पष्ट तौर से बता रहा है। अभी क्यों छह महीने लगेंगे या छह महीने के अंदर क्यों कह रहा हूं मैं चीजों को, देखिएगा कुछ चीजें आपको थोड़ा सा एक्टिव करनी है, ठीक है ना। सबसे पहले आप देखेंगे ये वाला जो हिस्सा है ये चंद्रमा का हिस्सा है, ये मन का कारक है, जल तत्व का मालिक है, सत्तर परसेंट हमारे जीवन को बदलने की क्षमता रखता है, धर्म स्थान इसे कहते हैं। यात्राएँ हस्तरेखा में यहीं से देखी जाती है और ये अभी देखेंगे तो अनबैलेंस है। इसका मतलब अगर यात्रा करने का सोच रहे हैं तो कहीं ना कहीं जो है आपको अपने चंद्रमा को पुष्ट करना है। अगर ये इस प्रकार से अनबैलेंस रहेगा तो कहीं ना कहीं मन में तनाव की स्थिति पैदा करेगा, डिप्रेशन की स्थिति डालेगा, भावुकता दे सकता है या कई बार मन को खराब स्थिति में कर सकता है, खराब कर सकता है, चीज़ों में मन नहीं लगेगा, चीज़ों में मन भटकेगा, ठीक है ना, और कभी-कभी इमोशनली परेशान कर सकता है, ठीक है ना, नींद आने में भी दिक्कतों का सामना करवा सकता है, भावुकता आ सकती है, यात्राओं वगैरह में जो है कहीं ना कहीं अड़चन का ये द्योतक होता है। लेकिन घबराना नहीं है, ये अब पुष्टता की ओर आ रहा है, चीज़ों को बेहतरीन अवस्था में लाने की ओर आ रहा है और आपको थोड़ी सी अपनी तरफ से भी एक कदम बढ़ाना है जिससे ये बहुत जल्दी जो है अच्छी स्थिति में आ जाए। अब दूसरी बात है, देखिएगा, यहाँ पे अंगूठा है, इसके नीचे का भाग है, ये सुख के लिए जाना जाता है, कला के लिए है, सौंदर्य के लिए है, सुंदरता के लिए है, और एक सुखद जीवन जीने के लिए इसका पुष्ट और सुंदर होना बहुत जरूरी है। यहाँ पे ये पुष्ट है, तेजस्वी है, आपको भी ये तेजोमय अवस्था में ला रहा है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, नई फैशन के प्रति, मार्केट में जो नई चीज़ें आई हैं उनके प्रति ज़्यादा आकर्षित ये करेगा। लग्जरी लाइफ की तरफ आकर्षण ज़्यादा रहेगा, उसकी तरफ प्रयास ज़्यादा करेंगे और एक समय आएगा आप सफल होंगे। चकाचौंध ये आपको रखेगा, ठीक है ना, गले मर से युक्त रखेगा। लेकिन अभी ये जो है देवगुरु बृहस्पति से जो है बहुत ज़्यादा उभर गया है, और जब ये देवगुरु बृहस्पति से बहुत ज़्यादा उभरता है तो मन मस्तिष्क में उलझन की स्थिति पैदा करता है। चीज़ें ज़्यादातर जो है उलझ जाती है, दुविधा में ये डालता है, कन्फ्यूजन में ये डालता है, ठीक है ना। और जो तमाम प्रकार के सुख हैं, चाहे यात्रा का सुख हो, चाहे शारीरिक सुख हो, चाहे मानसिक सुख हो, चाहे परिवार का सुख हो, किसी भी प्रकार का सुख है, उस सुख में ये बाधा डालने का कार्य करता है। तो ऐसी स्थिति में क्या करना है, इसके साथ नहीं छेड़ना है, ये अपनी स्थिति में ठीक है। प्रतिकूल प्रभाव क्यों दे रहा है, क्योंकि ये डाउन है, थोड़ा सा साधारण अवस्था में है। आपको क्या करना है, इसको ठीक करना है। ये अपने आप अच्छा फायदा देना शुरू कर लेगा, क्योंकि ये अपने स्थान पे ठीक तरह से बैठा हुआ है। बुरे परिणाम ये क्यों दे रहा है, क्योंकि ये एकदम अच्छे परिणाम नहीं दे पा रहा है। एक्चुअली यही है। अब देखिएगा, इसमें कहीं ना कहीं इस प्रकार की रेखाएं उभर रही हैं। अपने कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा। जिस कार्य को हाथ में लेंगे, जब तक पूरा नहीं करेंगे तब तक उस कार्य को छोड़ेंगे नहीं। हाँ, थोड़ा भोग संबंधी भावनाएं ज़्यादा रह सकती हैं विपरीत के प्रति, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब यहाँ पे दूसरी चीज़ देखो, ये अनामिका की उंगली है, इसके नीचे के भाग को हम सूर्य का पर्वत कहते हैं। विदेश यात्रा के लिए इसको भी देखा जाता है, ठीक है ना। ये यहाँ पे प्रॉपर तरीके से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है वर्तमान समय में, जिसके कारण आपके द्वारा जो भी प्रयास किए जा रहे हैं वो पूरी तरह से सफलता की स्थिति में नहीं पहुंच पा रहे हैं। आप जो मेहनत कर रहे हैं, जो परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो श्रेय मिलना चाहिए, जो क्रेडिट मिलना चाहिए, वो अभी नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि आपका सूर्य यहाँ पे हथेली में कमजोर स्थिति में है, दबा हुआ है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, चीज़ें उस प्रकार से उभर कर नहीं आ रही हैं, निखर करके नहीं आ रही हैं।
एक सरल तरीके से, एक सहज तरीके से जो है आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है। क्या करना चाहिए? जल्दी से जल्दी इसके अच्छे परिणाम मिले, सुंदर परिणाम मिले। और जो हथेली बता रही है कि छः महीने के अंदर अंदर जो है बहुत बड़ा काम होने वाला है, मन की इच्छा पूर्ण होने वाली है, जो लंबे समय तक रुका हुआ है, उसको सही दिशा में लेने के लिए क्या करना है? सूर्य क्रिया आपको करनी है। क्योंकि यदि आप सूर्य क्रिया करते हैं तो इसका प्रभाव आपके जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपके कामों में अड़चन आने बंद हो जाएगी, वहीं जो काम मार्ग में प्रशस्त हैं वो पूरे होने की स्थिति में आ जाएंगे और आपको चीज़ें अच्छी होंगी। जहां इसके कारण शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, वहीं कहीं ना कहीं जो है जीवन की वास्तविक खुशहाली आपके जीवन में दस्तक देगी। आपके जीवन में उत्साह बढ़ेगा, ऊर्जा बढ़ेगी और इसके कारण जीवन कहीं ना कहीं सहजता से, सरलता से आगे बढ़ पाएगा। तो दिव्य सूर्य क्रिया जरूर आपको करनी है। उसके साथ साथ दिव्य योग ध्यान क्रिया, इन चीज़ों को ठीक करने के लिए, बैलेंस में लाने के लिए मैं आपको दूंगा, आप करिएगा। अब यहाँ पे देखिएगा, आपकी सभी उंगलियों का झुकाव यहाँ पे जो है तर्जनी उंगली की तरफ है। कहीं ना कहीं आपके विचारों में स्वतंत्रता है, अपनी ही बातों को मनवाने की इच्छा है, क्योंकि सारी उंगलियां बृहस्पति की उंगली से जो है प्रभावित हो रही हैं। तो लीडरशिप की क्वालिटी आपके अंदर बहुत सुंदर है, ये इसका जीता जागता परिणाम है। अब छः महीने के अंदर अगर आप विदेश यात्रा करते हैं तो उस देश में जीवन कैसा रहेगा, ये बता रहा है आपका मनी ट्रायंगल। राहु पर बहुत अच्छा मनी ट्रायंगल बन रहा है। सबसे पहली बात तो ये है कि धन का जो संचय है वो बहुत सुंदर रूप में कर पाएंगे। मैनेजमेंट की क्षमता में निखार होगा और कहीं ना कहीं जो है धन का संचय बहुत सुंदर स्थिति में आएगा और उसका लुत्फ और उसका आनंद भी उठाएंगे और विदेश यात्रा में सफलता की स्थिति को प्राप्त करेंगे। कहीं ना कहीं जो है आपका राहु आपका विशेष रूप से साथ देगा, चमक धमक कहीं ना कहीं आपके अंदर ये देगा। ये यहाँ पे इस चीज़ को स्पष्ट तौर से जो है बताता हुआ नजर आ रहा है। अब देखिएगा, लेकिन यहाँ पे वर्तमान समय में देखें आपका बृहस्पति का पर्वत कहीं ना कहीं शनि की तरफ झुकता हुआ दिखाई दे रहा है। कुछ समय तक परिवार को लेके कुछ चिंताएं भी रह सकती हैं। साथ साथ में साधारण अवस्था में बैठा हुआ है, और इस अवस्था में ये वर्तमान में आपके अंदर साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य से व्यक्तित्व देते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। लेकिन नैसर्गिक गुणों के कारण हंसमुख स्वभाव रहेगा और देखा जाए तो दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, आर्थिक पक्ष भी ठीक ठाक रहेगा, लेकिन यश की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला आपका व्यक्तित्व यहाँ पे बना रहेगा। यहाँ पे नीचे की तरफ आप देखें कहीं ना कहीं जो है रेखाएं जाती हुई दिखाई दे रही हैं। जहां अध्यात्म में और धर्म में रुचि बढ़ेगी, वहीं कहीं ना कहीं जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी बृहस्पति पुष्ट अवस्था में आएगा, वैसे वैसे एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का अर्जन करने का आपको सुनहरा मौका भी मिलेगा और इसका ज़बरदस्त लाभ भी आपके जीवन में प्राप्त होगा। लेकिन वहीं एक चीज़ और देखेंगे आप तो एक रेखा यहाँ से आके और हृदय रेखा में टच कर रही है, कहीं ना कहीं हृदय रेखा से मिलती हुई दिखाई दे रही है और एक रेखा यहाँ से आके भी धीरे धीरे मिलती हुई दिखाई दे रही है और शुक्र का पर्वत बलि होता हुआ दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा दाम्पत्य जीवन के प्रति। और यहाँ पे भी देखेंगे आप ये दो मुखी हो रहा है। ऐसे में दाम्पत्य जीवन के प्रति व्यक्ति को थोड़ा सावधान रहना पड़ता है। जो दाम्पत्य जीवन का पूरा सुख है उसको भोगने में जो है कठिनाइयों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है, चाहे परिस्थिति कोई भी हो। हो सकता है व्यक्ति को परिवार को छोड़ करके और अपनी रोजी रोटी के लिए कहीं दूर जाना पड़े और ज़्यादातर समय जो है जब तक ये योग है तब तक जो है दूर रहना पड़े घर परिवार से। तो इस प्रकार की सिचुएशन ये दिखाता है। या ऐसी परिस्थिति आ सकती है कि साथ में रहकर भी या तो काम इतना ज़्यादा हो कि जो है दाम्पत्य जीवन का पूरा सुख न मिल पाए, या तो व्यक्ति का स्वास्थ्य कहीं ना कहीं उस हिसाब से ठीक ना रहे, या जीवन साथी का स्वास्थ्य ठीक ना रहे, कोई भी हो परिस्थिति कोई भी हो, ये परिस्थिति आ जाती है। इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करनी चाहिए, मंगल और शुक्र को ठीक करने के लिए, और प्लस सूर्य क्रिया इसमें बहुत ज़रूरी है। ये ज़रूरी नहीं होगा, ये बताता है ये कंडीशन आने वाली है, आप सजग रहें, चीज़ों को बेहतर करें और इस चीज़ से जो है निकल कर आ जाएं। तो इसीलिए तो हाथ दिखाते हैं कि कहीं ना कहीं इस चीज़ की ओर जो है आपका ग्रह नक्षत्र जाने वाला है, आपका समय आने वाला है, इस चीज़ को दुरुस्त करिएगा। तो इस चीज़ की ओर ये इशारा कर रहा है। अब देखिएगा, यहाँ पे बृहस्पति की उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में पूर्णता विश्वास रहेगा। मिडिल फिंगर कहीं ना कहीं जो है बृहस्पति की तरफ झुकती हुई दिखाई दे रही है, ये बहुत अच्छा है। अपने दिमाग से, अपने मस्तिष्क से भरपूर काम करेंगे और धीरे धीरे दौड़ा धोपी का काम बहुत कम रह जाएगा। ये उंगली भी पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बहुत प्रबल रहेगी। लेकिन इन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं जो है गैप दिखाई दे रहा है, ये थोड़ा नेगेटिव है। जब भी शनि साढ़े सात में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, इसका प्रभाव आपके जीवन पर लंबा और गहरा जरूर पड़ेगा। यहाँ पे आचार्य बृहस्पति की उंगली सूर्य की उंगली से बड़ी है, निश्चित रूप से इसका फायदा आपको मिलेगा। कहीं ना कहीं कार्यकुशल रहेंगे, व्यवहारिक ले रहेंगे और इसका फायदा लेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं स्वाभिमानी रहेंगे और स्वाभिमानी के साथ साथ औरों पर शासन करने की इच्छा भी प्रबल रूप से आपके अंदर रहेगी। लीडरशिप की क्वालिटी, मालिक बनने की क्वालिटी, इच्छा भी आपके अंदर बनी रहेगी। ये इस चीज़ की ओर इशारा कर रहा है। सबसे छोटी उंगली कहीं ना कहीं जो है पूरी तरह से मिली हुई है, झुक रही है आपकी अनामिका की तरफ। धन कमाने की बहुत ज़्यादा ललक रहने वाली है। इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है तो मनी मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट में तो नहीं होगा कोई अभाव क्योंकि मनी ट्रायंगल है, लेकिन कागजों के रख रखाव, अकाउंटेबिलिटी और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी बुद्धि की तरफ से, बुद्धि की उंगली की तरफ से हल्की कमी रह सकती है, लेकिन ज़्यादा असर इसका नहीं पड़ेगा। मस्तिष्क की रेखा पूरी सुंदर है और पूरी तरह से चंद्रमा की ओर आ रही है। क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा रहेगी, आप क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे, आपको लंबी और हवाई यात्रा का बहुत सुंदर मौका मिलेगा। लेकिन जब जब बृहस्पति पर्वत थोड़ा साधारण भाव में आएंगे तब तब चिंतातुर स्वभाव भी बना रहेगा। इस बात की ओर जो है ये इशारा कर रहा है। जीवन की रेखा धीरे धीरे जो है करियर और धन की रेखा में समाहित होने के लिए आ रही है। जैसे ही ये इसमें समाहित हो जाएगी, पूरी तरह से अस्थायित्व, सफलता आप अपने जीवन में पा लेंगे। एक रेखा इस तरह से ये जैसे जैसे ये रेखा दिव्य और भव्य अवस्था में आएगी, स्पष्ट रूप से आएगी, वैसे वैसे आपको जीवन में दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलने बैठ जाएगा। जीवन में भगवान की बहुत बड़ी कृपा है, शानदार तरह से आपको अनुभव हो जाएगा। दूसरा, जो आपके अंदर अच्छी प्रतिभा, तीव्र बुद्धि कहीं दबी हुई है, वो निखर करके आ जाएगी। जो आपके अंदर सोचने और समझने की अपार शक्ति है, कहीं ना कहीं वो भी भरपूर मात्रा में आ जाएगी और ऐसा सुंदर कलात्मक व्यक्तित्व उभर कर आएगा कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। जैसे जैसे ये रेखा पुष्ट और सुंदर होती जाएगी, वैसे वैसे आपको कहीं ना कहीं जमीन जायदाद का भी अच्छा खासा लाभ मिलेगा। लकड़ी का कोई काम करेंगे और सूर्य भी प्रबल होगा तो विशेष लाभ मिलेगा। कागज का उद्योग होता तो बड़ा लाभ मिलेगा और भूमि संबंधी कामों में भी जो है अच्छा खासा लाभ आप कमा पाएंगे। ये इस प्रकार की चीज़ों को दिखा रहा है। यहाँ से एक रेखा जारी है, ये ये व्यापार की रेखा है, आपके अंदर निरंतर व्यापार के गुण देती हुई ये दिखाई दे रही है। यहाँ पे देखेंगे तो एक ये त्रिभुज बना रही है। आने वाले समय में धीरे धीरे एक से ज़्यादा स्रोतों से धनार्जन करेंगे, इस बात की ओर जो है ये इशारा करता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। करियर और धन की रेखा इस प्रकार से जाती हुई सीधा दिखाई दे रही है। निश्चित तौर पे जो है जैसे जैसे ये स्पष्ट होती जाएगी, सुंदर होती जाएगी, भाग्य का बहुत सुंदर साथ मिलने वाला है और निरंतर उन्नति आप जो है कम मेहनत में भी पा लेंगे, इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। ये मछली का चिन्ह बता रहा है कि व्यक्ति सफल होगा, व्यक्ति को यात्राओं का मौका मिलेगा, लेकिन साथ साथ में धार्मिकता भी व्यक्ति के अंदर आएगी, अध्यात्म में भी रुचि रखने वाला व्यक्तित्व तो रहेगा। पहली रेखा अगर देखेंगे, स्वास्थ्य की रेखा है, बहुत सुंदर रेखा है। आने वाले समय में चाहे सम, चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे आरोग्य का मामला हो, चाहे तंदुरुस्ती का मामला हो, अच्छा रहने वाला है। दूसरी रेखा देखें, ये संपत्ति की रेखा है, धन की रेखा है और ये भाग्य रेखा से संबंध रखती है। दोनों रेखाएं स्पष्ट हैं। निश्चित तौर पे जो है इसका जबरदस्त लाभ होगा। जहां संपत्ति अच्छी खासी अपने जीवन में अर्जन करेंगे, वहीं धन भी जो है अपने जीवन में अच्छा खासा संचय करेंगे और एक धनवान व्यक्तियों में से गिने जाएंगे। तीसरी रेखा भी कहीं ना कहीं उदयमान स्थिति में है, थोड़ा इसके लिए समय लगेगा, लेकिन इसका भी जबरदस्त फायदा जीवन काल में मिलेगा। कहीं ना कहीं आपको आने वाले समय में अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख निश्चित रूप से मिलेगा। अभी अगर आप देखेंगे तो छोटी-छोटी गौण रेखाएं भी बहुत सारी बीच में हैं। कोई ना कोई चिंता अभी कुछ समय तक बनी रहेगी और जीवन में थोड़ा संघर्ष भी बना रहेगा। अच्छे होने के बावजूद भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई चिंता भी बनी रहेगी और संघर्ष भी बना रहेगा और लगभग ये अवस्था ढाई सालों तक रहेगी। उसके बाद जीवन में कहीं ना कहीं सुख अपना दस्तक पूरी तरह से देगा।
तीसरी बात है, इसमें तीन रेखाएँ स्पष्ट हैं। इसका मतलब यह है कि पूर्व जन्म में आपने बहुत उच्च कर्म किए हैं और उन उच्च कर्मों की वजह से, उन पुण्य कर्मों की वजह से आपका ये जन्म मनुष्य योनि में हुआ है। इसका मतलब क्या है कि पूर्व जन्म में भी आप मनुष्य योनि में थे और आपने पुण्य और सुंदर कर्म किए हैं, जिसके कारण आपको ये जन्म भी एक अच्छे कुल में हुआ है और मनुष्य योनि में हुआ है। और उन पुण्य कर्मों की वजह से इस जन्म में आपको अच्छी विद्या जो अच्छे नॉलेज के रूप में प्राप्त हो रही है और अच्छा धन प्राप्त होगा और जीवन कहीं ना कहीं एक ऐश्वर्यवान रहेगा, इस प्रकार की चीजों को ये जो है बताता हुआ नजर आ रहा है। मानी हल्का संघर्ष और हल्की चिंता के बाद अच्छा सुख और अच्छा नॉलेज और अच्छी विद्या और अच्छा धन आपके जीवन में है, ये यहाँ पे बता रहा है। हमने बात कर ली है शुक्र पर्वत की, इस पर्वत की। अब बात करते हैं मंगल की। मंगल दोनों अच्छे भाव में आ रहे हैं, तो जहाँ पराक्रम आपका बढ़ने वाला है, पराक्रम बहुत अच्छा रहने वाला है, वहीं एनर्जेटिक स्वभाव भी आपका सुंदर रहने वाला है। इसकी बात कर ली हमने, अब बात करेंगे शनि की। शनि आपका ठीक है, कोई गलत प्रभाव नहीं दे रहा है। जैसे जैसे सूर्य, बृहस्पति, चंद्रमा, ये ग्रह अगर अच्छी अवस्था में आते हैं तो भाग्य का पूरा आपको सहयोग मिलेगा। सूर्य के बारे में हमने बता दिया। बुध आपका लगभग ठीक अवस्था में है। इसका मतलब क्या है कि देखिएगा कहीं ना कहीं वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहने वाली है और सभी ग्रह अगर अपने बैलेंस अवस्था में आते हैं तो बुध के कारण जिस काम में भी हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे। हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा और जीवन में अगर योजना बनाकर चलेंगे, जीवन अगर योजना बनाकर चलेगा तो जीवन में जो है कहीं ना कहीं सफलता अधिक मिलेगी। एक चीज बहुत अच्छी रहने वाली है, कार्य के प्रति जुझारूपन। जिस कार्य को प्रारंभ करेंगे अधूरे में नहीं छोड़ेंगे, उसे पूरा अवश्य करेंगे और ये खूबी आपको सफलता दिलाएगी। हथेली में बुध का पर्वत सुंदर रूप में अच्छी अवस्था में विकसित दिखाई दे रहा है। मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर होंगे। सामने वाले व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करना है, ये गुण भी आपके अंदर बहुत अच्छे रूप में आएँगे। व्यापार की समझ बहुत अच्छी रहेगी। अगर व्यापारिक कार्यों में हाथ डालेंगे तो विशेष सफलता भी पाएँगे। हथेली में ये लचीला दिख रहा है और सुंदर लालिमा लिए हुए भी दिखाई दे रहा है, सुंदर रंगत है इसकी।
ठीक समय की आपको तलाश है और समय का पूरा पूरा उपयोग करने में भी आपको दक्षता हासिल है। इस प्रकार का जो है आपका बुध का पर्वत कह रहा है। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, उनको बहुत सुंदर तरीके से करिएगा, निश्चित ही जो है सफलता आपके कदम चूमेगी। लेकिन ये इसके ऊपर निर्भर करेगा कि आप उपायों को कितना सीरियस लेते हैं और किस प्रकार से करते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।